तो भाई देखो यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ इतनी नहीं चली थी, बट आने वाले टाइम में इंश्योरेंस सेक्टर बूम करने वाला है। आज ही मैं लिख के देता हूँ आपको, इंश्योरेंस सेक्टर पर फोकस रखना जरूरी है। सारे के सारे इंश्योरेंस सेक्टर अपने सपोर्ट लेवल्स पे जा रहे हैं, जाके चेकआउट खुद करिए कौन कौन से बेस्ट इंश्योरेंस सेक्टर है। पैसा कमाने का बहुत शानदार मौका यहाँ पे मिलने वाला है। सीजनल ट्रेड रहेगी आपकी एंड बढ़िया यहाँ पे मुनाफा होगा। बट जो आज शेयर है HDFC life, भैया एक नंबर शेयर है, उठा के रख लो झोली में, बाद में मौके मिलेंगे नहीं मिलेंगे कोई नहीं जानता भाई। कितना इसमें ग्रोथ है ये, ये आपको प्रूफ करने के लिए मुझे जरूरत नहीं है भाई, ऑलरेडी आप अच्छे जानते हैं। तो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। स्वागत है आपका अपने इस प्यारे चैनल फिर से एक बार, जिसका नाम है Vizu Stock Market Hints. बात करेंगे HDFC life की, उससे पहले बताओ भाई वीडियो सेक्शन में already H F C E H F C L की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है। कितना भाग चुका है आप अच्छे से जान चुके हैं। तो भाई उसके लिए वीडियो बनाना जरूर गया था। जो लोग बाई करना चाहते हैं या फिर पैसा कमाना चाहते हैं इसमें HFCL में जाके चेकआउट कर सकते हैं, किसी के पास ऑलरेडी है जाके चेकआउट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ वीडियो का, फटाफट से क्लिक करोगे पहुंच जाओगे, नहीं तो खुद ही जाके वीडियो सेक्शन में देख लो भाई, और भी बहुत प्यारी प्यारी वीडियोस आपके लिए बनाई है, जाके चेकआउट कर लीजिए एक बार। बाकी बात करें यार HDFC life गिरा क्यों है, रीजन बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक रीजन नहीं है। देखो सबसे पहले तो भाई देखो सीजनल इस समय था ही ऐसा कि कोई इंश्योरेंस वगैरह वाला इतना सब कुछ चल नहीं रहा था, इकोनॉमी इतनी बढ़िया नहीं चल रही थी, सब कुछ मतलब बहुत ज़्यादा सही नहीं था, जिसकी वजह से इसमें नंबर्स में इफेक्ट पड़ना ही पड़ना था। दूसरा ये है भाई यहाँ पे जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट जिसकी वजह से ये एक्चुअल में गिरा है स्टॉक, ठीक है। यहाँ पे इसने बोला था Standard Life may sell 3.446% in HDFC Life. ये न्यूज़ थी छह दिन पहले की कि भाई यहाँ पे जो है ये ये लोग सेल करने वाले हैं। एंड पता latest news क्या है, थ्री, ये पढ़ लो भाई, नंबर पढ़ो, 3.46 ये सेल कर सकते हैं, कंफर्म नहीं थी उस समय, छह दिन पहले की बात थी ये। तो यहीं पे जो गिरावट हो गई थी, यहीं से जो है सिलसिला स्टार्ट हो चुका था कि हाँ भाई यहाँ पे सेल होने वाला है। और ये स्टैंडर्ड लाइफ एक ऐसा बंदा, मतलब ऐसी वो है यार, क्या बोलते हैं इनको, ओके uh, मेरे को शब्द याद नहीं आ रहा, uh, कोई बात नहीं, ठीक है। स्टैंडर्ड लाइफ ये है, ठीक है, ये मान लो ये स्टैंडर्ड लाइफ है। एंड uh, इन्होंने HDFC के बहुत सारे स्टेक्स ऑलरेडी ले रखे थे लाइफ के, एंड लगातार ये जब से कंपनी लिस्ट हो रही है लगातार अपने स्टेक्स कम कर रही है। ऑलरेडी इनके पास शायद आठ परसेंट या सात परसेंट बचे थे, उसमें से भी ये थ्री पॉइंट फोर सिक्स यहाँ पे बेचने वाले हैं अब यहाँ पे। बट अब यहाँ पे जो न्यूज़ आई है, ठीक है, ये न्यूज़ ये है कि भाई इन्होंने फोर पॉइंट नाइन नाइन परसेंट जो है अपने अपने यहाँ से जो है HDFC life के स्टेक सेल कर दिए हैं। ओके यार ये मैं बार बार होम पे क्यों चल जा रहा हूँ, ये देखो स्टैंडर्ड लाइफ सेल वहाँ पे कितना था भाई, कितना ये सोच रहे थे सेल करने की एंड कितना इन्होंने सेल किया है। तो भाई अपने आप में ये जो है गिरावट आना बहुत ही लाजमी था, यहाँ पे गिरना था भाई। इन्होंने पहले ही बोल देते कि हम सेल करने वाले हैं, वहाँ पे तो डर बैठ, बैठ ही गया। उसके बाद इन्होंने कंफर्म भाई यहाँ पे ऐसे किया कि भाई उससे भी ज़्यादा यहाँ पे बेच डाले हैं, अराउंड पाँच परसेंट के आसपास यहाँ पे स्टेक बेच डाले। तो भाई ऐसा क्या हो गया वो तो भाई यही लोग जाने। यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ भी लेते हैं इस चीज़ को। H D F C life insurance company sale इतना इतना करके ऑफ द कंपनी 4.99% इन्होंने जो है टोटल बेचा है यहाँ पे। एंड uh, आगे अगर मैं बताऊँ यहाँ पे uh, यहाँ पे ये देखो, post the settlement of the sale Standard Life Two two zero zero six will hold this shares 3.89% of the total issued and paid up equity share of the company. तो बस इतनी न्यूज़ थी जिसकी वजह से एच में गिरावट आई है ये। तो गाइस बस यही मेन रीजन था जिसकी वजह से गिरा। अब चलते हैं फटाफट से टेक्निकल क्लास पे एंड अपने टेक्निकल्स को प्यार देते हुए हम समझेंगे भाई कितना कहाँ क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या क्या बैठेगा, क्या टारगेट्स रहेंगे। फटाफट चलते हैं गाइस अब वहाँ पे। बट उससे पहले बता दूं भाई आप लोग के लिए एक मैंने प्यारा सा Telegram Channel ओपन करा है एंड जहां पे आपको फ्री में कॉल्स वगैरह शेयर होते हैं फिलहाल, बाद में इसको पेड करें। बट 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 एक सरप्राइज आप लोग के लिए, क्योंकि आज आप वीडियो देख रहे हैं मेरी, मेरे को इतने छोटे लेवल पर सपोर्ट कर रहे हैं तो भाई कहीं ना कहीं आपके लिए एक प्रॉफिट वाली बात तो है ही भाई। यहाँ पे यहाँ पे देखो अगर आज आप ज्वाइन कर लेते हैं तो लाइफ टाइम आपके लिए फ्री रहेगा, जिंदगी में आपसे एक रुपया नहीं मांगा जाएगा इस Telegram Channel के लिए, ठीक है। बट अगर आप बाद में ज्वाइन करते हैं, बाद में कभी मूड में आता है चलो यार अब ज्वाइन करके देखते हैं क्या है, तब वहां पर आपसे जो है थोड़ा अमाउंट वहां पर चार्ज किया जाएगा, ठीक है। अभी क्योंकि न्यू है भी एंड आप भी इस चैनल के लिए न्यू ही होगे तो इसलिए आपको भी थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए एंड थोड़ा हमें भी सपोर्ट देने के लिए हमने ये अभी फ्री में रखी है चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या दिया था भाई, I R C T C दिया था, 1600 से 1700 के बीच में रेंज था उस समय, तो 1600 के आसपास चल रहा था उस समय। यहाँ पे देख लो मार्च 29 को मैंने यहाँ कॉल दी थी कि भाई 1600 से 1700 के बीच में वहाँ पे लपक लेना है इस शेयर को। आज देख लो भाई कहाँ है ये शेयर, 1600 से 1700 की रेंज दी थी भाई आपको एंड वहाँ पे आई थिंक 1600 कुछ चल रहा था उस समय एंड बढ़िया यहाँ पे भाई 2146 का यहाँ पे जो हाई हाई तो इससे भी ऊपर मार रखा है, 2150 पहुंच रखा है। तो इस टाइप के कॉल्स आपके साथ यार शेयर करते रहता हूँ मैं एंड आई होप आप पसंद भी करते होंगे इन टाइप की कॉल्स को। उससे पहले मैंने यहाँ पे दिया था, यहाँ पे देखो सुजलॉन दिया था मैंने यहाँ पे, सुजलॉन के दिया मैं 11 को कॉल दी थी, सुजलॉन 6.15 उस समय ट्रेड कर रहा था। कितने शेयर लिए थे पर्सनली बता भी दिया था भाई, 150 शेयर मैंने पर्सनली लिए हुए थे, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कितनी कम क्वांटिटी यहाँ पे लेनी है आप लोग को भी। एंड uh, सबने लिए 1.6 के व्यूज है, तो अराउंड 1000 लोगों ने यहाँ पे शेयर लिया था सुजलॉन 6.15 पे। एंड आज देख लो भाई कहाँ ट्रेड कर रहे हैं, कहाँ ही धूम मचा रहे हैं, ठीक है। ये देखो मैंने भी खुद 6.15 पे लिया एंड uh, देख लो भाई 50% रिटर्न मिल रहे हैं भाई इस शेयर में। तो इस टाइप के शेयर्स आपके साथ डिस्कस होते रहेंगे लाइफ टाइम एंड फ्री में, वो भी आप लोग के लिए। तो फटाफट आके ज्वाइन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन है जो कि चल नहीं रहा है तो खुद ही आगे सर्च करिए Vizu Stock Market and फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए गाइस। ओके, तो यहाँ पे मैंने hdfc life का यहाँ पर चार्ट पैटर्न खोला है एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जो एक बड़ी, बहुत ही बड़ी गिरावट रेड कैंडल के साथ हुई। पर्सनली मैंने भी एंट्री ले रखी है 680 पे, मेरा जो है यहाँ पे एवरेज बन रहा है 680 या फिर 682 के आसपास जो मेरा एवरेज है यहाँ पे। एंड पर्सनली मुझे लगा था यहाँ से ये सपोर्ट पकड़ के ऊपर में निकल जाएगा, बट आज की जो कैंडल यहाँ पे बनी है, आज की कैंडल देख के लग रहा है कि यहाँ पे थोड़ी सी और यहाँ पे हमें पछताना पड़ सकता है। बट कोई बात नहीं, मैंने एवरेज बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं उठाई है एंड मुझे पता था कहीं ना कहीं एक लगा था कि यहाँ से जो है एक पुल बैक आ सकता है नीचे को दोबारा से, बट एक ये भी थी पॉजिटिव माइंड कि भाई यहाँ से जो है सपोर्ट पकड़ा हुआ है 680 से तो ऊपर निकल जाए। अगर निकलता इस लेवल को क्रॉस करता है तो मैं यहाँ पे जो है और ऐड कर लेता, बट क्योंकि अभी नीचे आ गया एंड बहुत अच्छी मेरे को अपॉर्चुनिटी दी है तो मैं इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास दोबारा एड ऑन कर लूंगा गाइस यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो अभी आपको बताता हूँ, मैकडी में जो है एज सच अभी भी बेयरिश ही सेगमेंट है, एज सच अभी कोई मैं नहीं बोल सकता हाँ भाई अब यहाँ से पॉजिटिव है, अब यहाँ से ऊपर को उड़ना स्टार्ट होएगा, अभी तक ऐसा कोई सिनेरियो यहाँ पे दिख नहीं रहा मेरे को। एंड अगर मैं बात करूँ इसकी आर एस सी भी 41 के आसपास चल रहा है, तो अभी एज सच इसमें भी कोई मूवमेंट नहीं है खास, ठीक है। 41 है, कॉन्सुलेट मार रहे हैं यहाँ से काफ़ी समय से, यहीं पे कॉन्सुलेट है, तो बाकी देखो किस साइड को ब्रेक करके निकलता है, फिर वैसा हम देखेंगे इस पर, ठीक है। बाकी अगर मैं यहाँ पे स्पोर्ट्स वगैरह की बात करूँ तो एक इंपॉर्टेंट लेवल पे था ये, जिसने ये ब्रेक कर दिया, तो अब एज सच कोई यहाँ पे जो बीच में तो इंपॉर्टेंट लेवल नहीं है, एक मेन इंपॉर्टेंट रहेगा इसका अब लेवल ये वाले, एक मेजर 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 सपोर्ट है, ये नहीं टूटेगा जहां तक इसका मेरे को लगता है 660 से लेकर 665 तक के रेंज, ठीक है। ये वाली रेंज में मिलेगा एक बार तो मैं ज़रूर अटेम्प्ट करूंगा। यहाँ पे क्या रेंज है, 660 से 665। अब जो भाई नई एंट्री लेना चाहते हैं कल इस शेयर को आप ले सकते हैं, ठीक है, बट स्मॉल क्वांटिटी, ठीक है, इतनी क्वांटिटी लेना कि कल को अगर नीचे गिरे तो हम एवरेज करेंगे वहाँ पर, ठीक है, या तो यहीं से पुल बैक ले लेगा। देखो यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट लेवल पे ये खड़ा हुआ है एक्चुअल में, कोई ऐसा बहुत ही छोटा लेवल नहीं है। ये देखो मैं बता देता हूँ, ये लेवल है 675 का है, ठीक है। 675 ऑलरेडी सिक्स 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 सेवन सेवन पे है, तो 675 एक ही बात हो गई, ठीक है। ये रेंज, ये इसका एक छोटा सपोर्ट है 675, छोटा भी नहीं है यार, इंपॉर्टेंट सपोर्ट ही है। अगर लेना हुआ पुल बैक तो कल यहीं से 675 से ही ऊपर कोई जर्नी है तो स्टार्ट कर देगा ये, ठीक है। तो आपको कल ही थोड़ी सी एंट्री ले लेनी है, और अगर नीचे को जाता हुआ दिखता है तो कोई बात नहीं, आप जो अगली एंट्री लेंगे 660 से 665 के रेंज में, ठीक है। मेजर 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 सपोर्ट है। एंड यहाँ पे भी अपना सारा पैसा खत्म मत कर देना, ठीक है, इतना मैं पहले बोल देता हूँ। यहाँ पे भी जितनी क्वांटिटी आपने यहाँ पे लिया है उसका जो है आधा परसेंट आप जो है इस वाली रेंज में लेंगे। कौन सी रेंज पे, 660 से लेके 665 की रेंज में। Got my point. And अब सबसे इंपॉर्टेंट बात देखो, जैसे ये ब्रेक होती है, अगर ये इन केस ब्रेक होती है तो फिर अगला सपोर्ट इसका बैठता है इसी के आसपास, that is 627 के आसपास, ठीक है। पर्सनली मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा गिर जाएगा, बट गिरता तो भाई बहुत ही बढ़िया मौका। मैं तो इसमें दबा के भाई माल खरीदने वाला हूँ। मैंने अभी आ, सोच लिया कि इसमें दस हज़ार रुपये डालने हैं, ठीक है, मैं अपना बता रहा हूँ, ठीक है। मैंने सोचा कि इसमें दस हज़ार रुपये डालना है। मेरा ये रूल है कि किसी भी शेयर में आपको टेन परसेंट से ज़्यादा नहीं देना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। मैंने ऑलरेडी सिक्स एटी पे ले लिया है, तो मैं कहीं पे भी कुछ एवरेज नहीं कर रहा हूँ। सिक्स एटी पे मैंने लिया है यहाँ पे तीन हज़ार तीन हज़ार रुपये के मैंने लिया है यहाँ पे। एंड अगला भाई मैं लूँगा सिक्स सिक्सटी पे, ठीक है, सिक्स सिक्सटी या सिक्स सिक्स फाइव के रेंज पे मुझे अगर मिलेगा तो यहाँ पे मैं पंद्रह सौ रुपये डालूंगा या तो दो हज़ार डालूंगा, ठीक है। दो हज़ार मैंने डाले, मेरे कितने रुपए खत्म हो गए, पाँच हज़ार। ऐसे बोलते हैं भाई रिस्क मैनेजमेंट और कैपिटल मैनेजमेंट इसको बोलते हैं, ठीक है। तो पाँच हज़ार जो मेरे यहाँ पे खत्म हो गए, ठीक है, सिक्स सिक्सटी के अराउंड। अब बचे मेरे पे कितने, पाँच हज़ार रुपये। अब उनको कैसे यूज़ करूँगा ये देखो भाई, पाँच हज़ार में से पच्चीस सौ मैं डालूंगा भाई सिक्स टू सेवन के लिए, एंड जो बाकी के पच्चीस सौ बचेंगे वो रखूंगा मैं मेजर मेजर इमरजेंसी के लिए कि अगर कल को मान लो इनकेस बहुत बड़ी गिरावट होती है, कुछ भी होता है, ठीक है, जो क्या मतलब कि अनप्रिडिक्टेबल है या फिर हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, तो ऑब्वियसली अपने स्पोर्ट्स पे जाएगा। तो कई लोग मुझसे पूछ भी रहे थे कि यार ये 500 के लेवल तक आ जाएगा क्या ये शेयर। पर्सनली इतना गिर जाए इतना तो मुझे नहीं लगता इसमें, ठीक है। बाकी मैं मेन बता देता हूँ, मेन जो इसमें सपोर्ट बैठेगा वो अराउंड रहेगा इसका समवेयर अराउंड, ठीक है। जो मेरे पे पच्चीस सौ रुपये बचे होंगे वो मैं कहाँ पे लगाऊंगा ये सुन लो अब, वो मैं लगाऊंगा इसके आसपास, दैट इज 587, ठीक है, 585 के आसपास जो है आ, मैं इस शेयर में दोबारा एंट्री लूंगा जो मेरे लास्ट पच्चीस सौ बचे होंगे, ठीक है। तो मैंने आपको सारे लेवल नोट करवा दिया जहाँ जहाँ तक गिर सकता है। हो सकता है लास्ट के जो मेरे पाँच हज़ार है वो खर्च ही ना हो, ठीक है। अगर इनकेस ये मेरे पाँच हज़ार खर्च नहीं होता तो मैं ऊपर पे एंट्री लूंगा। जब ये ब्रेकआउट हो रहा होगा, एक बढ़िया लेवल से ब्रेकआउट हो रहा होगा, तब मैं वहाँ पे एंट्री ले लूंगा। एंड कब एंट्री लूंगा वो मैं Telegram पे बता दूंगा भाई आपको, सीधी सी बात है, है ना। तो यहाँ पे आपको जो है भाई थोड़ी सी क्वांटिटी कल एक्यूमुलेट करनी है, उसके बाद सिक्स सिक्सटी के आसपास एक्यूमुलेट करनी है, उसके बाद बस वेट, वेट एंड वॉच करना है नीचे के लेवल्स के लिए, ठीक है। अब टारगेट की बात करते हैं, जो भी इसमें ऐसा स्विंग प्ले करना चाहता है एक से लेकर चार हफ्ते के बीच में दूर रहो इस शेयर से, मुंह पे बोल रहा हूँ दूर रहो। लेना है तो मीडियम टर्म के लिए लेना है, वरना निकल जाओ भाई इस शेयर से, सीधी सी बात है। और बहुत शेयर भाई Telegram पे शेयर करूंगा आपके साथ, उन शेयर्स में स्विंग कॉल खेल लेना, कोई दिक्कत नहीं है। जबरदस्ती इसके नाम के पीछे शेयर में घुसने की जरूरत नहीं है। अगर होल्ड कर सकते हो, अगर पेशेंस है, पेशेंस कितना, ध्यान से सुन लो, दो से लेकर तीन महीने मिनिमम बता रहा हूँ मैं, मिनिमम, मैक्सिमम नहीं मिनिमम, मतलब मिनिमम आपको दो से तीन महीने तो इस शेयर में रुकना पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कैसी भी ट्रेड हो। अगले जो है मतलब कि अभी क्या चल रहा है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, सितंबर तक मान के चलो, सितंबर अक्टूबर तक रुकना पड़ेगा आपको इस शेयर में अगर ले रहे हो एंट्री, ठीक है। अगर नहीं ले रहे हो तो कोई बात नहीं। ओके, अब बात करते हैं भाई टारगेट की। पहले रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं, कहाँ कहाँ पे इसको रेजिस्टेंस, मेजर जो रेजिस्टेंस फेस करना है। अगर जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मैं एंट्री लूंगा दोबारा, तो मैं एंट्री लूंगा जो है भाई सात सौ दो के ऊपर, ठीक है। जैसे सात सौ दो को क्रॉस करता हूँ मुझे देखा या तो गैप अप के साथ यहाँ पे जो क्रॉस हो जाए, अगर गैप अप के साथ क्रॉस नहीं होता है तो इसका प्राइस एक्शन देखेंगे कि ऐसे करके दोबारा पलट रहे हैं या फिर एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर ब्रेकआउट फेल हो गया तो ऑब्वियसली स्टॉप लॉस ले लूंगा मैं, वरना सात सौ दो पे मैं री एंट्री करूंगा अगर मुझे वो नीचे के लेवल्स नहीं मिलते हैं तो, ठीक है। ये भी मैं अभी से फाइनल बता देता हूँ। और गाइस तो आपको मेजर रेजिस्टेंस का यहाँ पे पता चल चुका है। एंड अगर मैं टारगेट की बात करूँ तो ऑब्वियसली इसमें मैं मीडियम टर्म के लिए प्ले करवा रहा हूँ आपको, तो कोई नॉर्मल टारगेट नहीं रहने वाले हैं। सबसे पहला टारगेट जो हमारे लिए रहेगा guys that will be somewhere around सात सौ उन्नीस, ठीक है। तो कोई अगर प्ले करना चाहता है एंड सात सौ उन्नीस पे वो एग्जिट करना चाहता है एक महीने के अंदर अंदर, जहाँ तक मुझे लगता है ये टारगेट आ भी जाएगा सात सौ उन्नीस सात सौ बीस की रेंज का, ठीक है। एक महीने से लेकर दो महीने के बीच में ये लेवल आपको दिख जाएगा। बट पर्सनली मैं यहाँ पे ऑब्वियसली एग्जिट नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। मैं कहाँ पे एग्जिट करने वाला हूँ ये भी सुन लो भाई ध्यान से। मैं एग्जिट करूंगा सबसे ऊपर के लेवल पे स्मॉल क्वांटिटी, ठीक है। स्मॉल क्वांटिटी सुन लो भाई ध्यान से, मेरे शब्दों पे फोकस करो। सेवन फोर फाइव का मैं लेवल दे रहा हूँ आपको, आने वाले तीन से चार महीने के अंदर ये लेवल आ जाएगा। एंड यहाँ पे मैं अपनी थर्टी परसेंट क्वांटिटी लूज करूंगा, ठीक है। थर्टी परसेंट क्वांटिटी मैं एग्जिट करने वाला हूँ, बाकी थर्टी परसेंट मैं कहाँ पे एग्जिट करूंगा वो मैं बताता हूँ साथ में। तो गाइस ऐसे आप लिखोगे खुद भी जाइए H D F C life target, तो दो हफ्ते पहले, दो हफ्ते पहले, एक हफ्ते पहले जो है यहाँ पे टारगेट्स वगैरह आ रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आठ सौ से ऊपर के टारगेट दिए हैं, तो आठ सौ जैसे ही आठ सौ प्लस जाएगा, आठ सौ से आठ सौ बीस की रेंज में, ठीक है। ये आने वाले लगभग आपको छः महीने से पहले पहले दिख जाएगा। वैसे तो ये लेवल ज़्यादा मुझे पर्सनली लगता है, और जैसा सेक्टर परफॉर्म करेगा तो आठ सौ से आठ सौ बीस की रेंज में मैं जो है अगली थर्टी परसेंट एग्जिट करूंगा। एंड बचा कितना है मेरे पास अब सिक्सटी परसेंट। एंड ये कहाँ पे एग्जिट करूँगा, ये ले जाऊंगा मैं लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म मतलब क्या हुआ, अगले आने वाले पाँच से दस साल के लिए, ठीक है। वैसे तो आठ सौ का लेवल ये जैसे ही पार करेगा आपको हज़ार के लेवल्स ओपन हो जाएंगे आप लोग के लिए। एंड आप चाहो तो भाई अगले एक से दो साल के अंदर हज़ार रुपये तो आराम से आ ही जाना है इसने। एंड तब चाहो तो एग्जिट कर सकते हो, वरना लॉन्ग टर्म के लिए ले जाओ। बहुत प्यारा शेयर है, बहुत ही बढ़िया शेयर है। क्यों बढ़िया शेयर है ये भी आप सुनते हो जाओ।
सबसे पहले होता था एल I C L I C ने इंश्योरेंस में मतलब ऐसा तहलका मचा रखा था कि इसके अलावा कोई था ही नहीं। अराउंड 95 या 90 परसेंट से ऊपर जो है यहाँ पे ये मेजोरिटी का जो है पकड़ थी इसकी यहाँ पे। बट जैसे ये बाकी प्राइवेट सेक्टर आए हैं H D F C life वगैरह, तो यहाँ पे एल I C के अराउंड सेवेंटी परसेंट या सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट जो है रह गया अभी इस शेक यहाँ पे अपने होल सेक्टर में अगर हम गिने। और H D F C life private में सबसे बेस्ट यहाँ पे माना गया है, एस बी आई लाइफ से भी अच्छा यहाँ पे H D F C life को माना जा रहा है, ठीक है। मतलब उनके गोल्स वगैरह प्रेडिक्ट करते हुए उनके बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो H D F C life यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर का लीडर यहाँ पे बन रहा है। एंड अभी देख लो भाई कितनी ग्रोथ है इसके बाद, सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट सिर्फ अभी एल I C लिया है। अगर ये पचास परसेंट भी इनका ग्रैब कर लेता है या फिर बीस तीस परसेंट और ग्रैब कर लेता है, इतनी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ओपन होने वाली है। इसलिए भाई बोल रहा हूँ लेना है तो लॉन्ग टर्म के लिए भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ठीक है। भाई कोई शॉर्ट टर्म में प्ले करना चाहता है सेवन फोर्टीज पे एग्जिट कर दीजिए प्लीज, ठीक है। Seven four five seven four zero के आसपास एग्जिट कर दीजिए। और दूसरा अगर प्ले ही करना है उसके ऊपर तो भाई आपकी मर्जी है वो तो, है ना, ठीक है। तो चलो अब रोकते हैं वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। दोस्तों, विशाल सुशील टाटा।